नमस्कार दोस्तों, परीक्षा द सक्सेस ऐप में आपका स्वागत है। मेरा नाम है मनीष श्रीवास्तव और इस वीडियो में मैं लेकर आया हूँ 3 दिसंबर के current affairs. जैसा कि आपको पता है, हम डेली बेसिस पर एमसीक्यू के फॉर्म में current affairs कवर करते हैं, जो आपके एमपी के एग्जाम से रिलेटेड बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं और ये आपको एग्जाम्स में ज़रूर देखने मिलेंगे। तो आज के एमसीक्यू को शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन जो है वो कृषि के क्षेत्र से है। एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड पहल के तहत सरकार द्वारा कितने रुपयों के लिए ऋण की गारंटी दी जाती है? मतलब एग्रीकल्चर मतलब कृषि के लिए आप जो भी एक फंड जो दिया जाता है, एक पैसा जो दिया जाता है कृषि का विकास करने के लिए, उसका जो है उसको समृद्ध करने के लिए, इसमें सरकार जो है कुछ रुपयों की जो है गारंटी देती है, ऋण देने में गारंटी दी जाती है। तो कितने करोड़ों की जो है ऋण की गारंटी देती है सरकार? 1 करोड़, 2 करोड़, 3 करोड़ या 4 करोड़? तो ये आपको बताना है कि एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड AIF पहल के तहत सरकार द्वारा कितने करोड़ों की ऋण की गारंटी दी जाती है। तो इसका सही उत्तर है 2 करोड़ की ऋण की गारंटी दी जाती है। इसमें अगर हम बात करें तो केंद्र सरकार ने एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड लॉन्च किया है और फसल ब्याज जो मातहत और ऋण गारंटी के माध्यम से कटाई के बाद के प्रबंधन में बुनियादी ढांचे और सामुदायिक खेती की परिसंपत्तियों के लिए व्यवहार्यता परियोजनाओं में निवेश के लिए एक मध्यम दीर्घकालिक ऋण वित्त पोषण सुविधा है। अब इसमें अगर हम देखें कि ये चीज़ क्या होती है कि आपका एक जो फसल पे जो ब्याज लगता है और आपका जो ऋण की गारंटी होती है, मतलब सरकार जो है उस ब्याज की गारंटी लेता है कि वो किसान वापस आपको लौटा देगा। तो उसके लिए ये एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड दिया जाता है कि अगर किसान के हाथ में पैसा नहीं जाएगा तो वो उसको खर्च नहीं करेगा और कृषि में विकास नहीं कर पाएगा। तो उसको देखते हुए ये योजना केंद्र सरकार ने लॉन्च की और पहल के तहत सरकार द्वारा 2 करोड़ रुपए तक के ऋण की गारंटी दी जाती है। तो ये एक खास चीज़ है। बढ़ते हैं आज के दूसरे प्रश्न की ओर कि निम्न में से किसने प्रौद्योगिकी संचालित क्रेडिट इन्वेस्टमेंट फर्म DCI का अधिग्रहण किया है, जिसमें 7.5 बिलियन डॉलर की संपत्ति शामिल है? ऐसी कौन सी कंपनी है, इसमें आपको बताना है कि जिसने जो है प्रौद्योगिकी संचालित क्रेडिट इन्वेस्टमेंट फर्म जो है, मतलब टेक्नोलॉजी की टेक्नोलॉजी से ऑपरेटिंग जो क्रेडिट इन्वेस्टमेंट फर्म थी DCI, इसको जो है ले लिया है या अधिग्रहण कर लिया है, जिसमें 7.5 बिलियन डॉलर की संपत्ति शामिल है। बिलियन में मतलब होते हैं 100 करोड़, तो 750 करोड़ डॉलर की संपत्ति जो है अब इस कंपनी की हो जाएगी। Black Rock, KKR company and Inc, Blackstone Inc या अपोलो ग्लोबल मैनेजमेंट। ये आपको बताना है कि किसने जो है प्रौद्योगिकी संचालित क्रेडिट इन्वेस्टमेंट फर्म DCI का अधिग्रहण कर लिया है। इसका सही उत्तर है ब्लैक स्टोन इंक जो है, ब्लैक स्टोन इंक ने जो है इसका अधिग्रहण कर लिया है। और इसके बारे में बात करें तो ब्लैक स्टोन इंक ने प्रौद्योगिकी संचालित क्रेडिट इन्वेस्टमेंट फर्म DCI का अधिग्रहण किया और इसमें 7.5 बिलियन डॉलर की संपत्ति शामिल है।
डीसीआई ब्लैक स्टोन के 135 बिलियन डॉलर के जीएसए ऑपरेशन का एक हिस्सा बन जाएगा, क्योंकि अब जो डीसीआई है वो ब्लैक स्टोन का ही एक भाग हो गया है और जिसने हाल में ही ब्लैक स्टोन क्रेडिट नाम से फिर से पंजीकृत किया था। और डीसीआई खरीद ब्लैक स्टोन क्रेडिट का निवेश ग्रेड बॉन्ड की अंदरूनी दुनिया में ले जाएगी। तो ये जो है डीसीआई जो है पूरी तरह से ब्लैक स्टोन इंक का भाग हो जाएगा। बढ़ते हैं आज के तीसरे प्रश्न की ओर कि 1 दिसंबर 2020 को किस राज्य ने अपना अट्ठावनवां राज्य दिवस मनाया है? मणिपुर ने, सिक्किम ने, नागालैंड ने या त्रिपुरा ने? ये आपको बताना है कि 1 दिसंबर 2020 को किस राज्य ने अपना अट्ठावनवां राज्य दिवस मनाया? मणिपुर, सिक्किम, नागालैंड या त्रिपुरा? इसका सही उत्तर है नागालैंड। इसमें बात करें तो नागालैंड ने 1 दिसंबर 2020 को अपना अट्ठावनवां राज्य दिवस मनाया और 1 दिसंबर उन्नीस को यह भारत का सोलहवां राज्य बना था। और राज्य का औपचारिक उद्घाटन तत्कालीन राष्ट्रपति जो डॉक्टर राधाकृष्णन थे उन्होंने किया था उन्नीस में। और इस अवसर पर सिविल सचिवालय प्लाजा कोहिमा में एक राज्य स्तरीय कार्यक्रम आयोजित किया गया, जिसमें मुख्यमंत्री नेफ्यू रियो ने अपना भाषण दिया। तो ये भी एक खास चीज है। बढ़ते हैं आज की चौथे प्रश्न की ओर कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति को लागू करने के लिए योजना को सुझाव देने के लिए कर्नाटक सरकार द्वारा नियुक्त एक कार्यदल कमेटी ने दिसंबर 2020 में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की। इस समिति के अध्यक्ष कौन थे? जो आपकी अभी वर्तमान में शिक्षा नीति में जो बदलाव किए गए हैं, आपको जो शिक्षा नीति जो थी वो उसको थोड़ा सा और सरल किया गया है, बच्चों के ऊपर से बोझ कम किया गया है, तो उस शिक्षा नीति को लागू करने के लिए जो योजना के सुझाव देने के लिए कर्नाटक सरकार ने एक कमेटी बनाई थी, तो उस कमेटी ने अभी रिपोर्ट प्रस्तुत की है दिसंबर 2020 में। तो आपको इस प्रश्न में बताना है कि उस समिति के अध्यक्ष कौन थे? ए के गोपालन, अभिनव कुमार, ओम प्रकाश गुप्ता या एस वी रंगनाथन। तो इसका सही उत्तर है एस वी रंगनाथ। जो एस वी रंगनाथ थे, इन्होंने जो है पूर्व मुख्य सचिव भी थे ये चीफ सेक्रेटरी। एस वी रंगनाथ की अध्यक्षता में कार्यदल समिति ने 1 दिसंबर 2020 को सरकार को अपनी रिपोर्ट सौंपी और समिति को कर्नाटक सरकार द्वारा राष्ट्रीय शिक्षा नीति को लागू करने के लिए परियोजना का सुझाव देने के लिए नियुक्त किया गया था। और समिति ने कर्नाटक उच्च शिक्षा आयोग की स्थापना के लिए एक नए कर्नाटक राज्य विश्वविद्यालय अधिनियम का सुझाव भी दिया है। तो ये जो है इसका आप याद रखेंगे, एस वी रंगनाथ जो है इसकी अध्यक्षता कर रहे थे। बढ़ते हैं आज के पांचवें प्रश्न की ओर कि राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस कब मनाया जाता है? नेशनल पॉल्यूशन कंट्रोल डे जिसको कहा जाता है कि राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस कब मनाया जाता है? 1 दिसंबर, 2 दिसंबर, 3 दिसंबर या 4 दिसंबर? इसका सही उत्तर है 2 दिसंबर को मनाया जाता है, क्योंकि 2 दिसंबर जो था उन्नीस सौ चौरासी में भोपाल गैस त्रासदी की जो विनाशकारी दुर्घटना के बाद से हर साल 2 दिसंबर को राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस मनाया जाता है।
दो दिसंबर 2020 को भोपाल गैस त्रासदी की छत्तीसवीं वर्षगांठ थी। वायु, जल और मिट्टी के बढ़ते प्रदूषण के बारे में जागरूकता बढ़ाने के अलावा ये दिन प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम के संबंधों में लोगों का ध्यान आकर्षित करता है। तो उसके लिए जो है एक विशेष भोपाल गैस त्रासदी, मिथेल आइसोसाइनाइड गैस, कई लोग मारे गए थे इसमें, उसको ध्यान में रखते हुए इस दो दिसंबर को जो है राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस के रूप में मनाया जाता है। बढ़ते हैं आज के छठवें प्रश्न की ओर कि हाल ही में खबरों में देखी गई स्पैरो ठेका बेंगलुरु निम्न में से किसकी प्रजाति है? ये अभी खबरों में है काफी। ये सांप की प्रजाति है, ये मेंढक की प्रजाति है, या मकड़ी की प्रजाति है, या कछुए की प्रजाति है। ये आपको बताना है कि हाल ही में खबरों में देखी गई स्पैरो ठेका बेंगलुरु में से किसकी प्रजाति है। तो इसका सही उत्तर है ये एक मेंढक की प्रजाति है। इसके बारे में अगर बात करें तो कर्नाटक के दक्कन के पठार में उभयचर का दस्ते, दस्तावेजीकरण करने वाले शोधकर्ताओं के एक समूह ने मेंढक की एक नई प्रजाति की खोज की और एक पत्रिका में निष्कर्ष प्रकाशित किया। मतलब ये जो है शोधकर्ता हैं और जो इसके डॉक्यूमेंटेशन या दस्तावेजीकरण जो करते हैं उन, उन व्यक्तियों ने, शोधकर्ताओं ने, एक समूह ने मेंढक की एक नई प्रजाति की खोज की थी और उसका जो है एक पत्रिका में निष्कर्ष प्रकाशित किया था। और जो गैर, जो वनाच्छादित क्षेत्रों से उभयचरों के दस्तावेजीकरण में कमी को उजागर करने कि अब जो धीरे-धीरे जो मेंढकों की प्रजाति जो विलुप्त होती जा रही है उसको भी करने के लिए ये जो है दस्तावेज पेश कर रहे थे। और बेंगलुरु में मेंढक के आवासों को फिर से स्थापित करने के लिए शहर के नाम पर इस नई प्रजाति का नाम क्या रखा गया है, स्पैरो ठेका बेंगलुरु रखा गया है, ताकि जो है बेंगलुरु में भी मेंढकों के आवास को फिर से स्थापित किया जा सके और यहाँ पर जो विलुप्त हो रही प्रजातियां हैं उनको वापस से पुनः स्थापित करने के लिए ये कदम उठाया गया है। बढ़ते हैं आज के सातवें प्रश्न की ओर कि नवंबर 2020 में पुणे में एक बाल सुलभ पुलिस स्टेशन का शुभारंभ किया गया। पुणे पुलिस ने इसे स्थापित करने के लिए किस जो है आपको बताना है कि किस फाउंडेशन की मदद ली थी कि नवंबर 2020 में पुणे में एक बाल सुलभ पुलिस सब स्टेशन का शुभारंभ किया गया है और पुणे पुलिस ने इसे स्थापित करने के लिए कौन से फाउंडेशन की मदद ली है? Genesis foundation, child rights and you, child line India foundation या होप फॉर चिल्ड्रन फाउंडेशन। तो इसका सही उत्तर है आपका होप फॉर चिल्ड्रन फाउंडेशन। इसके बारे में बात करें तो पुणे में 30 नवंबर 2020 को राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयुक्त द्वारा निर्धारित दिशा निर्देशों के अनुसार स्थापित एक बाल सुलभ पुलिस स्टेशन का उद्घाटन किया गया। ये लश्कर पुलिस स्टेशन के परिसर में बनाया गया है और उसका उद्देश्य जो है कानूनी रूप से अपराधी बच्चों को अनुकूल वातावरण प्रदान करना है कि ताकि वो अपराधी वृत्ति के ना बने। और इसे स्थापित करने के लिए पुणे पुलिस ने होप फॉर चिल्ड्रन फाउंडेशन के साथ काम किया है और उसके साथ काम करके ये जो है आपका इन बच्चों में सुधार लाएंगे।
बढ़ते हैं आज के आठवें प्रश्न की ओर कि बिजली उपभोक्ताओं के लिए एक मुश्त निपटान योजना नवंबर 2020 में गोवा में शुरू की गई और गोवा का मुख्यमंत्री कौन है? तो बिजली उपभोक्ताओं के लिए एक मुश्त से निपटारा करने के लिए योजना ये नवंबर 2020 में गोवा में शुरू हुई है। आपको ये बताना है कि गोवा के वर्तमान में मुख्यमंत्री कौन है? प्रमोद सावंत, विश्वजीत प्रताप सिंह राणे, सुदीन धविलकर या भगत सिंह कोश्यारी। तो ये आपको बताना है, ये हाल ही में एक जो योजना शुरू की गई है गोवा में, इसको शुरू करने वाले मुख्यमंत्री कौन है? तो इसका सही उत्तर है प्रमोद सावंत। 30 नवंबर 2020 को गोवा में मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत द्वारा बिजली उपभोक्ताओं के लिए एक मुश्त निपटान योजना शुरू की गई। पानी के बिल के लिए लोक निर्माण विभाग द्वारा एक समान योजना शुरू की जाएगी। पानी के लिए भी ऐसी योजना शुरू की जाएगी, अभी बिजली के लिए की गई है। इस पावर सेटलमेंट स्कीम के तहत विलंबित भुगतान शुल्क को पूरी तरह या आंशिक रूप से हटा दिया जाएगा, जिसके लिए आवेदन दिसंबर 2020 तक किए जा सकते हैं। तो ये वहाँ के राज्य के लोगों को एक तरह से राहत देने के लिए ये प्रमोद सावंत ने कदम उठाया है। बढ़ते हैं आज के नवे प्रश्न की ओर। नवा प्रश्न है कि नवंबर 2020 में उत्पल कुमार सिंह को लोकसभा के महासचिव के रूप में नियुक्त किया गया, वे किसकी जगह लेंगे? तो ये जो है आपका नवंबर 2020 में उत्पल कुमार सिंह जो है लोकसभा के महासचिव के रूप में काम करेंगे और वो किसकी जगह लेने वाले हैं? उषा सांगवान की, राजीव लाल, किशोर खरात या स्नेहलता श्रीवास्तव का? तो इसका सही उत्तर है कि उत्पल कुमार सिंह जो है लोकसभा के महासचिव के रूप में नियुक्त किए गए हैं और वो जगह लेंगे स्नेहलता श्रीवास्तव की। तो इसमें बात करें तो लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने वरिष्ठ आईएएस अधिकारी उत्पल कुमार सिंह को लोकसभा का महासचिव नियुक्त किया है और वो वर्तमान जो पदधारी स्नेहलता श्रीवास्तव की जगह लेंगे। सिंह ने केंद्र में कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय के अतिरिक्त सचिव सहित कई महत्वपूर्ण पदों पर कार्य किया है। वर्तमान में वो लोकसभा सचिवालय में सचिव के रूप में तैनात हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें तो अब वो जो है नए आपके भारत के जो लोकसभा है उसके महासचिव के रूप में कार्य करेंगे। बढ़ते हैं आज के अंतिम प्रश्न की ओर। दसवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसे लाइव एक्शन शॉर्ट फिल्म श्रेणी में तिरानवे ऑस्कर में भारत की आधिकारिक प्रविष्टि के रूप में चुना गया है? ये जो है भारत की एक शॉर्ट जो फिल्म्स होती हैं उसमें ऑस्कर के लिए जो है इसको प्रविष्टित किया गया है आधिकारिक रूप से। तो आपको बताना है इनमें से कौन सी फिल्म है, शेमलेस, नटखट, साउंड प्रूफ या सफर। तो इसका सही उत्तर है शेमलेस। जो शेमलेस है इसको लाइव एक्शन शॉर्ट फिल्म श्रेणी में तिरानवे ऑस्कर में भारत की आधिकारिक प्रविष्टि के रूप में चुना गया है। और इसके बारे में बात करें तो इसके लेखक निर्देशक जो हैं वो कीथ गोम्स की लघु फिल्म शेमलेस को लाइव एक्शन शॉर्ट फिल्म श्रेणी में तिरानवे ऑस्कर में भारत का आधिकारिक प्रविष्टि के रूप में चुना गया है। और पिछले वर्ष अप्रैल में रिलीज हुई लघु फिल्म को पांच फिल्मों की सूची में चुना गया था। इसमें जो है पांच फिल्में थी जिनमें से इसे चुना गया था, जिसमें शान व्यास की नटखट थी, आदित्य कंड गावरकर की साउंड प्रूफ थी और अन्य लघु फिल्में थी सफर और ट्रैप्ड। तो इनमें से जो है शेमलेस जो है वो आपकी सिलेक्ट हुई है। और film best India of short film festival 2020 के हाल ही में संपन्न तीसरे संस्करण के फाइनलिस्ट में भी एक थी। तो ये काफ़ी जो है भारत की ओर से एक अच्छी जो है शॉर्ट फिल्म बनाई गई है शेमलेस, तो इसको जो है ऑस्कर के लिए नामांकित किया गया है। तो आशा करता हूँ आपको सभी प्रश्न अच्छे लगे होंगे। अगर किसी भी तरह का कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। <clears throat> लेक्चर देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।